मैं पंकजा गोपीनात मुल्ले आज पत्रकार परिश्ट ले रही हूँ इसका कारण 2019 में जब से मैं चुनाओ में पराभुत हुई हूँ अनेक चर्चाओं का सामना मैंने किया हैं अनेको बार भारतिय जनता पारिटी ने निर्णे लिए हैं अनेको राज्यसभा का जब सीटा तब मेरा नाम चलता था विदान परिश्ट का सीटा जब चुनाओ वया मेरा नाम चलता था ऐसे परस्तिती में जब जब मेरा नाम चला और मेरे बारे में निर्णे नहीं हुआ तब कभी भी मैंने कोई जाहिर कथन नहीं किया कभी प्रेस कॉंफरेंस नहीं ली कभी सोशल म मेडिया के माध्यम से मैंने व्यक्त कोई नाराजगी नहीं की, फिर भी मेरे बारे में चर्चा चलती रहे, अनेक पार्टियों के नेताओं ने कहा पंकजा जी नाराज है, हमारे पास आ सकती है, अनेक पार्टियों के नेताओं ने ये भी कहा कि हम उनको ये पद दे सकते हैं, हम उनको यह स्थान दे सकते हैं उसी बारे में भी मैंने उसको बहुत light note पे लिया पर कल पर सो जो एक news आई वो news ऐसे कहती है कि मैं राश्ट्रिय नेता जो कॉंग्रिस के है आदरनिय राहूल गांधी और सोनिय गांधी जी से मिली हूँ दो बार हमारा मिलना हुआ है एक सांगली के नेता है जो हमारे इस मिलने में मध्यस्त है और मैं भारतिय जन्ता पार्टी छोड़कर कॉंग्रिस की तरफ जा रहे हूँ यह जो news आई है यह news सरासर जूट है यह news नहीं मैं यह आपको शपत पूर्व इश्वर साख कह सकती हूँ क्योंकि आज कल शपत पूर्व इश्वर साख हर कोई शपत लेता है पर वो उससे कितना प्रामानिकता से उससे जुड़ा हुआ है मैं नहीं जानती पर मैं आज यह सब के सामने कहती हूँ कोई भी पार्टी के कोई भी नेता से मेरे पार्टी के प्रविश्के बारे में मेरी कभी भी कोई भी बात नहीं है राहूल गांदी जी को तो मैंने प्रत्यक्ष रुप में कभी देखा तक नहीं सोनिया गांदी जी को मैंने कभी देखा तक नहीं ऐसा भी कभी नहीं हुआ है कि वो एक शहर में है और मैं शहर में जब यह न्यूज आई उस समय मैं अपने मध्यप्रदेश के महारतिय जनता पार्टी के कारे क्रोम में अपने कारे करता हो के साथ थी और यह न्यूज जब आई तब मुझे इस बारे में बहुत पीड़ा क्योंकि आज तक ऐसी न्यूज आती थी कि इनका ओफर है इनका ओफर है मैं इसको लाइट नोट पे लेती थी पर यह जो न्यूज है यह कहती है कि उनके पास यह मालूमात है उनके पास ऐसे सूत्र कहते हैं और एक question mark डाल दिया कि question mark डालने से legal सब सही हो गया मैं इस channel पर म पान हानी का दावा ठोपने वाली हूं क्योंकि मेरा करियर कौडी मोल नहीं है लाखों लोग मुझसे जुड़े हुए हैं उनके भवितव्य मुझसे जुड़े हुए हैं और मेरी गरिमा मेरी प्रतिष्टा और मेरी integrity भी इसमें challenge होती है मेरे सिर्फ political जगत में नहीं सिने जगत में मेरे दोस्त है उड़ो जगत में मेरे बहुत सारे मित्र परिवार है आज वो सब मुझे यह सवाल पूछ रहे हैं इतना ही नहीं मेरा बेटा कहता है ममा यह news आ गया यह सही नहीं है पर हैसा news कैसे आ गया यह मेरे personality पर उठा हुआ सवाल है और यह कौन कर रहा है इ क्या उनको पता नहीं होगा क्या मेरे फोन में मैं किसे बात करती हूँ क्या उनको पता नहीं होगा मुझे लगता है मेरे जैसे सरल स्पष्ट और पार्टी से प्रामानिक नेता के गरीमा पर यह उठावा प्रश्म चिन्न है हां बहुत बार ऐसा